की। What is reductionism? Reductionism क्या है? किसी चीज को घटा करके समझना। Any science seek to explain, ऐसा कोई भी साइंस जो कि एक्सप्लेन करना चाहता है। ध्यान से समझ लीजिए, जब हम किसी चीज को एक्सप्लेन करते हैं तो दो कारणों से करते हैं। किन कारणों से करते हैं? दो कारणों से। नंबर एक, हमें उसकी समझ बनानी होती है। दूसरा इसी से जुड़ा हुआ है, हम उसे ऐसा करने के लिए आसान बना देते हैं। हमें उसकी समझ बनानी होती है, ऐसा करने के लिए हम आसान बना देते हैं। जब हम आसान बना देते हैं तो हम उस टॉपिक का जो मूल उद्देश्य होता है, जो मूल भावना होती है, उसको रिड्यूस कर देते हैं। इसी को reductionism कहते हैं। This discipline aims to explain mental processes and behavior in physiological uh, terms. Reductionism is the practice of explaining complex events using simpler ones. मुश्किल चीजों को आसान तरीकों का इस्तेमाल करके समझा देने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं? Reductionism कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बिहेवियरिज्म क्या है? Reductionism है। पूरा बिहेवियरिज्म क्या है? Reductionism है। व्यक्ति को समझने के लिए उन्होंने सबसे आसान तरीका ढूंढ के निकाल दिया कि व्यवहार से समझ लो भाई, ठीक है। इस reductionism से डिनाई किया किसने? फ्रॉइड ने। फ्रॉइड ने कहा कि इतना आसानी से किसी व्यक्ति को केवल व्यवहार के आधार पर समझा नहीं जा सकता, क्योंकि उसके अंदर की जो अंतःक्रियाएं चल रही हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। इसीलिए इंट्रोस्पेक्शन को महत्वपूर्ण मेथड माना गया और इंट्रोस्पेक्शन को डिनाई कर दिया किसने? बिहेवियरिस्ट ने। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने रिड्यूस कर दिया। ये reductionism है। जैसे ही आप एक सब्जेक्ट में कहीं पे बहुत कॉम्प्लेक्स आइडिया को बहुत सिंपल वन से डिफाइन करने की कोशिश करते हैं, then it is called reductionism. और ये इसके साथ में बहुत बड़ी समस्या है कि reductionism क्या करता है? Reductionism रिड्यूस कर देता है उस मीनिंग को, और फिर आप अपने काम के लिए उसका इस्तेमाल तो कर लेते हैं उस रूप में, लेकिन जो पूरी समझ है वो कभी बन नहीं पाती। So for example, memorising, forming perception और सॉल्विंग ए प्रॉब्लम, इन सबको आप बहुत बेसिक तरीके से इनके आधार पे, व्यवहारों के आधार पे आप किसी व्यक्ति की जांच कर लेते हैं कि वो किस लेवल का है। जब reductionism की बात हुई तो सबसे पहले reductionism को इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति कौन थे? थेल्स। सबसे पहले reductionism को इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति कौन थे? थेल्स थे, राइट। अब थेल्स ने, आपको पता है कि फिलॉसफी में काम किया, मैथमेटिक्स में काम किया, उन्होंने लगभग सभी फील्ड में काम किया। थेल्स ने कहा सारी दुनिया पानी है, यानी उन्होंने वाटर कंटेंट के अनुसार, वाटर एलिमेंट के आधार पे पूरी दुनिया को समझाने की कोशिश की। दुनिया बहुत कॉम्प्लेक्स है, लेकिन उन्होंने इसको बहुत आसान करके बताने की कोशिश की। यहीं से शुरुआत होती है। अगर फ्रांसिस बेकन की बात की जाए, ये वही फ्रांसिस बेकन है जिन्होंने कि एजुकेशन में बहुत हद तक बेस बनाया, ठीक है ना। जो एजुकेशनल मेथोडोलॉजी है उसका आधार मूलभूत तत्व प्रदान करने वाले व्यक्ति फ्रांसिस बेकन थे, जिन्होंने इंडक्टिव डिडक्टिव अप्रोच को इस एजुकेशन के अंदर लागू करने का एक तरीका रखा साइंटिफिक तरीके से।
उन्होंने इंडक्टिव डिडक्टिव जैसे मेथड्स को डिफाइन कर दिया कि इससे हम बेहतर तरीके से चीजों को सीख सकते हैं। तो एक कॉम्प्लेक्स आइडिया को क्या किया, आसान कर दिया। देन रेन देकार्ट, ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने कि व्यक्ति को समझने के लिए कहा कि भाई जो सोचता है, क्योंकि मैं सोचता हूं इसलिए मैं व्यक्ति हूं, और इसे डुअलिज्म से समझा जा सकता है। एक तो मैं हूं यानी कि जो इसमें जान है, और एक बाकी सारी चीजें हैं जिसमें जान नहीं है। जिसमें जान है उसे डुअलिज्म के द्वारा समझा जा सकता है, जिसमें जान है उसे डुअलिज्म के द्वारा समझा जा सकता है। एक तो है बॉडी और एक है माइंड, और दोनों बिल्कुल एक दूसरे से सेपरेट है। जब दोनों एक दूसरे के साथ मिलते हैं तो एक मीनिंग क्रिएट करने लगते हैं। दैट वाज डुअलिज्म, जो कि एक एक्सप्लेनेटरी मॉडल के साथ में उन्होंने reductionism को अप्लाई किया। लेकिन अगर वास्तविकता में आज की डेट में देखें एक हिस्टोरिकल स्टडी, तो जॉन कैमनी और पॉल ओपेनहाइम की स्टडी है 1956 की, जो पहली स्टडी है और सबसे पुख्ता स्टडी है किस चीज के ऊपर, reductionism पर, राइट। तो इसको आप नोट डाउन कर लें, दैट इज इट।